Hello everyone guys, welcome to my channel. आज की जो रेसिपी है वो बनने वाली है ब्रेड से, और वो भी मिनटों में बन जाएगी, पाँच मिनट के अंदर कि ये डिश रेडी हो जाएगी। तो इसको ना चलो जल्दी से बना लेते हैं। तो इसको क्या है, हमने ब्रेड से ही बनेगा। तो हमने ले लिए ब्रेड, कोई भी ब्रेड आप ले सकते हो, वाइट ब्रेड हो तो और भी सही है, नहीं तो ब्राउन ब्रेड भी आप यूज कर सकते हो। जो भी आप खाते हो उस ब्रेड को लीजिए और उसके स्लाइस साइड साइड से जो है ना उसके एक्स्ट्रा वो कट कर दीजिए, जो ब्राउन वाला है सॉफ्ट पार्ट हम लेंगे। अगर नहीं भी कटना तो भी आप सीधे सीधे यूज कर सकते हो, कोई ज़रूरत नहीं है कट करने की साइड के, और ऐसे भी आप यूज कर सकते हो। तो आप दोनों तरीके से बना सकते हो। तो ये देखिए मैंने इसको ट्रायंगल शेप में कट कर लिया, आप किसी भी शेप में कट कर सकते हो, सर्कल में भी कट सक-, कर सकते हो, या फिर सी-, सिंपल सा रेक्टेंगल, स्क्वायर्स, या जो भी छोटे छोटे पीसेस करने तो छोटे छोटे पीसेस भी कर सकते हो आप अपने हिसाब से। शेप्स का आप अपने हिसाब से देख लीजिए। बहुत जल्दी ब्रेड कट होती है, टाइम बिल्कुल नहीं लगता है और बहुत जल्दी ये रेसिपी बनती है। तो जो मैंने आपको पिछली बार जो रेसिपी मालपुआ की बनाई थी, तो जो उसकी चाशनी बनी थी ना, मैं इसका यूज करने वाली हूँ इस वाली रेसिपी में। तो आप देख लीजिए। अगर नहीं भी बनाई वो वाली रेसिपी कोई बात नहीं, चाशनी है बहुत फटाफट बनना जाएगी, उसकी भी मैं बताती हूँ। बहुत फास्ट एक साइड बना लेंगे तो मैं बताऊँगी आगे। देखिए ये मैंने घी ले लिया है, घी में हमें ब्रेड को ना रोस्ट करना है। आप जितना हिसाब से आप घी अगर ज़्यादा डालना चाहते हो तो इस हिसाब से आप सेलो फ्राई थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए, और नहीं आपको करना है तो नॉन स्टिक या नॉर्मल तवा लीजिए, उसमें ब्रेड सेक लीजिए। आप कम, कम घी का खाना पसंद कर रहे हैं तो उस हिसाब से अगर ज़्यादा थोड़ा सा ज़्यादा करके सेकोगे ना तो और भी अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसको हम एक साइड जैसे ही सब ब्रेड को फैला देंगे और जैसे ये हल्की सी एक साइड सिक जाएगी, और फ्लेम का ध्यान रखिए, स्लो फ्लेम में ही हम इसको सेकेंगे तो दूसरी साइड पलट देंगे। तो ये प्रोसेस करने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी हो जाता है। और अगर आप घी ज़्यादा ले रहे हो तो मीडियम फ्लेम में भी सेक स-, सेक सकते हो। अगर कम घी है तो थोड़ा स्लो फ्लेम में थोड़ा सा टाइम लगेगा, और अगर, अ, घी अगर ज़्यादा ले रहे हो तो कोई बात नहीं है, जल्दी हो जाए। देखिए एक साइड से दोनों साइड से हमने ये सेक लेनी है। और चाशनी के लिए क्या करना है, एक कटोरी चीनी ले लीजिए या एक कप चीनी ले लीजिए, उत-, उससे डेढ़ गुना पानी ले लीजिए। जैसे एक कप चीनी ली तो डेढ़ कप पानी ले लीजिए या कटोरी पानी ले लीजिए। बस उसको उबालना है अच्छे से, और इतना नहीं, एक तार की चाशनी नहीं बननी चाहिए, इतनी नहीं चाहिए हमें, हल्की चाहिए, बस चिपकने लगे थोड़ा थोड़ा सा, बस उतनी ही हमें उसको। वो चाहो तो उसमें केसर और दा-, इलायची पाउडर ये सब आप डाल सकते हो, फ्लेवर के लिए। नहीं डालना तो कोई बात नहीं, सिंपल। और बस जब ये चाशनी हो जाए तो ये मेरी रखी हुई चाशनी है, उसी में ब्रेड को डालना है और दोनों साइड से डिप करके निकाल लेना है। तो ये जो प्रोसेस है बहुत फास्ट होता है, इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता। जब भी आपकी कोई चाशनी भी रखी हो ना तो ब्रेड लाइए, तुरंत बनाइए, बहुत अच्छी रेसिपी है और कुछ भी करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। और अच्छे से ब्रेड भी इसमें देखिए बहुत देर तक नहीं रखना है, तो ये बहुत ऊपर से क्रिस्पी क्रिस्पी टेस्ट आएगा और अंदर से सॉफ्ट रहेगा। तो अब मैं इसके साथ एक और कम कर रही हूँ, तो उसमें क्या कर रही, एक कप मैंने ले लिया है मिल्क पाउडर और एक ही कप ले लिया है मिल्क। तो दूध और मिल्क पाउडर को मैं इसमें करूँगी और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम घी, एक चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे। जब थोड़ा सा ये सेट हो जाएगा ना, मिल जाएगा, तो इसमें एक चम्मच घी डाल दीजिए।
और अगर नहीं आपको ये नहीं करना है, सिंपल से ही shahi Toast बनाना है तो क्या कर सकते हैं, आपको अगर ये मिठाई नहीं करनी, खोया नहीं बनाना ना, तो आप सिंपल से ये चाशनी वाली ब्रेड को भी आप ऐसे ड्राई फ्रूट्स से डेकोरेट कर दीजिए, ऐसे ही खाइए, कोई ज़रूरत नहीं अगर आपको ये नहीं मिलाना। और देखिए हमने इसमें चीनी नहीं डाली क्योंकि ब्रेड में चाशनी के साथ डिप की हुई है, तो ये जो मीठापन है ना, तो खोया जो हमने ये बनाया है ना, ये सिंपल सा ही रहेगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास मिल्क पाउडर है तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, नहीं है तो कोई नहीं, आप चाशनी में ऐसे डिप करके ड्राई फ्रूट्स के साथ सर्व कीजिए, तुरंत बनती है, बहुत अच्छी है। और देखिए ये छोटे छोटे पीसेस कर लिए, तो आप इसको ना इस तरीके से आप बना सकते हो। आप कभी भी जैसे Instant sweet डिश कुछ बनानी है ना तो तुरंत बनाइए, बहुत जल्दी बनती है। और इसको आप अपने हिसाब से डेकोरेट कर दीजिए। और ये जो रेसिपी इसकी मैं गारंटी देती हूँ, ये बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगी। मेरे यहाँ सबको बहुत पसंद आई है ये रेसिपी, तो आप ज़रूर बना के देखिए। और देखिए ये बीच बीच में जो हम मीठा लगा रहे हैं ना, इससे और अच्छा टेस्ट बढ़ बढ़ के आएगा। तो इसमें चीनी मत डालिए क्योंकि चाशनी में चीनी है। और अगर आप बिना इसके बना रहे हो तो भी आप बनाइए। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए। जो बेल आइकन का बटन है ना उसको ज़रूर दबाइए तो नोटिफिकेशन मेरे वीडियो की आ जाएगी। Thank you for watching.